हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं Rajan Chaudhary हाजिर हुआ हूं आपके लिए आज कुछ vacancies लेकर के। मेरे बहुत सारे भाई बहन दोस्त नौकरी चाहते हैं, पर होता क्या है हमारे साथ, हम जॉब इजीली कर नहीं पाते हैं। हमें मार्केट में जॉब नहीं मिलती है, हमें बहुत धक्के खाने पड़ते हैं और उसके बाद हम एक डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं। हमेशा की तरह मैं ये बात आपसे जरूर शेयर करूंगा इस वीडियो में कि जो भी vacancies मैं आपको बताता हूं, इन vacancies में मैं किसी भी तरह का कोई भी चार्ज नहीं लेता हूं। मेरी ये vacancies बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट रहती हैं, ताकि मैं इस देश में से, इस समाज में से बेरोजगारी को खत्म करने में अपना एक अहम रोल अदा कर पाऊं। मेरी कोशिश रहती है कि सभी को कहीं ना कहीं रोजगार दिला पाऊं। मेरी कोशिश रहती है कि कोई भी मेरा भाई बहन दोस्त भूखा नहीं सोना चाहिए, उसको कहीं ना कहीं रोजगार जरूर मिलना चाहिए। और हमेशा की तरह आपसे एक बात मैं ये भी शेयर करता हूं कि प्लीज गलत कंसल्टेंट्स के चक्कर में मत फंसा करो। बहुत सारे आप भाई बहन दोस्त 5-5 हजार 10-10 हजार कंसल्टेंट्स को देकर के आ जाते हो एडवांस में, उसके बावजूद आपकी नौकरी नहीं लगती है। मेरे बहुत सारे भाई बहन दोस्त उस चक्कर में कंसल्टेंट्स के आगे पीछे घूमते हैं, उनके चक्कर मारते हैं, उनको कॉल्स करते हैं, उसके बावजूद उनकी नौकरी नहीं लगती है। और होता क्या है कि आपकी कॉल्स भी पिक नहीं की जाती हैं और लास्ट में हम एक डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं। कई बार तो मेरे बहुत भाई बहनों दोस्तों के साथ एक गलत काम भी हो जाता है, उनके करियर के साथ खिलवाड़ किया जाता है, उनके करियर को बर्बाद किया जाता है। हम बनना अकाउंटेंट चाहते हैं, हमारी रेलेवेंसी अकाउंटेंट की होती है और बना हमें क्या दिया जाता है? रिसेप्शनिस्ट। हम बनना इंजीनियर चाहते हैं, हमारी रेलेवेंसी इंजीनियर की होती है और हमें बना क्या दिया जाता है? टेलीकॉलर। सो आप सबसे एक रिक्वेस्ट है कि आप वो करो जो आप करना चाहते हो, आप वो मत करो जो दुनिया आपसे कराना चाहती है। ये नहीं है कि आपको नौकरी नहीं मिल रही है तो आप कोई भी नौकरी कर लेंगे। जस्ट सबसे पहले अपना पैशन देखा करो, आपका जो पैशन है उसी की तरफ जाओ। अगर आप अपने पैशन को देखोगे तो आपको नौकरी जरूर मिलेगी और आपके मतलब की नौकरी जरूर मिलेगी। और हां, जो भी vacancies मैं आपको बताता हूं, अगर आपको लगता है आपने 5 दिन देखा, 10 दिन देखा, 15 दिन देखा, आपके मतलब का कुछ नहीं आ पा रहा है, तो आप एक काम जरूर किया कीजिए। मेरे इन वीडियोस में, मेरे इस चैनल पर और भी ऐसे वीडियोस होते हैं जो बिजनेस से रिलेटेड होते हैं। मेरी कोशिश रहती है कि आप लोगों के लिए बिजनेस से रिलेटेड वीडियोस भी बनाऊं। कई बार क्या होता है कि हमारे अंदर एक ऐसा पैशन होता है जिसको हम बाहर निकालना नहीं चाहते या हम निकाल ही नहीं पाते हैं। हम करना कुछ और चाहते हैं और कर कुछ और रहे होते हैं। कुछ लोग बिजनेस माइंडेड होते हैं, बने बिजनेस के लिए होते हैं, उसके बावजूद वो जॉब में जा रहे होते हैं।
मैं ऐसी रिसर्च करके, बुक्स पढ़ के ऐसे बिजनेस के बारे में बताता हूं जिसमें आप बिना इन्वेस्टमेंट के भी कारोबार कर सकते हैं या फिर लो इन्वेस्टमेंट के साथ भी कारोबार कर सकते हैं। तो आप उन वीडियोस को जरूर देखा कीजिए, हो सकता है आपके मतलब का कुछ निकल आए, हो सकता है आपका पैशन बाहर निकल आए। अब आपको क्या करना है, अगर आपको लगता है आपके मतलब की vacancies हैं तो प्लीज कमेंट बॉक्स के जरिए मेरे से इंफॉर्मेशन हासिल कीजिएगा। अगर आपको लगता है आपके मतलब की vacancies नहीं है तो प्लीज इन vacancies को आगे शेयर जरूर कर दिया करो। हो सकता है आपके शेयर से किसी भाई, किसी बहन, किसी दोस्त को रोजगार मिल जाए। हो सकता है आपके शेयर से किसी की जिंदगी बन जाए। हो सकता है आपके शेयर से किसी की जिंदगी बच जाए। हो सकता है आपके शेयर से कोई दो वक्त की रोटी का मुताज है तो उसको तीन वक्त की रोटी मिल जाए सिर्फ आपकी वजह से। सो प्लीज इस वीडियो को शेयर जरूर कर देना, हो सकता है किसी की जिंदगी बना पाओ और आपको दुआ मिलेगी उसके बाद। और ये मेरा चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और आपको क्या करना है इन Jobs के लिए, मैं आपको फोन नंबर और ईमेल आईडी डायरेक्ट नहीं बता रहा हूं, क्योंकि कई बार कुछ लोग वीडियो मेरा ये 15 दिन के बाद देखते हैं, पहली बार देखते हैं, महीने के बाद देखते हैं और इतने में ये जॉब फुल आउट हो जाती है और आप उस पर कॉल करते हो तो सामने वाली कंपनी इरिटेट भी हो सकती है। तो आपको लेटेस्ट vacancies के लिए क्या करना है, आपको मेरे टेलीग्राम नंबर 9888330068 पर एक हेलो सेंड करनी है। आपने प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद एक मोबाइल ऐप टेलीग्राम इंस्टॉल करनी है। इंस्टॉल करने के बाद आपने मेरा फोन नंबर 9888330068 शेयर करना है। 68 सेव करने के बाद आपको मेरे टेलीग्राम पर हेलो सेंड करना है। जैसे ही हेलो सेंड करेंगे मेरी तरफ से आपको एक लिंक आएगा। लिंक आने के बाद आपको vacancies दिखनी स्टार्ट हो जाएंगी, जिनमें डायरेक्ट फोन नंबर्स होते हैं, डायरेक्ट ईमेल आईडीज भी होती हैं। और एक और बात, कई बार कुछ फोन नंबर्स हो सकता है गलत निकल आए, क्योंकि मेरे पास दूर दूर से फोन आते हैं, एम्प्लॉयर्स के फोन आते हैं, तो जैसी वैकेंसी आती है तो मैं पोस्ट कर देता हूं। तो कई बार बाद में पता लगता है कि वो भी एक कंसल्टेंट था, और अगर कंसल्टेंट था और आप उनको कॉल करते हो और अगर आपसे पैसे मांगे जाते हैं तो आपसे एक रिक्वेस्ट है कि किसी भी तरह का कोई भी पैसा आपने एडवांस में किसी को नहीं देना है। और आपसे एक और बात भी शेयर करूंगा, कुछ लोग मेरे नाम पर आपसे पैसे मांग सकते हैं, बट आपसे मैं सिर्फ एक ही बात की रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि मैं कभी भी Jobs के लिए, इन प्लेसमेंट्स के लिए किसी से भी किसी भी तरह का कोई भी एडवांस या कोई भी लास्ट में पैसा, किसी भी तरह का कोई भी चार्ज मैं नहीं लेता हूं। मेरी ये vacancies बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट रहती है। मेरी ये vacancies सोसाइटी के लिए बिल्कुल एक सेवा रहती है। मैं किसी से कोई पैसा नहीं लेता हूं। जस्ट आप सबके लिए, मेरे भाइयों के लिए एक हेल्प रहती है। तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं आज की vacancies.
ये रही आज की vacancies रहेंगी mahuva गुजरात की। मेरे जो भी भाई बहन दोस्त mahuva गुजरात में रहते हैं उन सब के लिए आज की ऑप्शंस रहेंगी। हमें एक ऑफिस में एक क्लर्क चाहिए जिसमें कम से कम आपके पास 6 महीने का एक्सपीरियंस होना चाहिए। अगर मैं टाइमिंग्स की बात करूं तो 9 to 6 की आपकी टाइमिंग्स रहेंगी। सैलरी की बात करूं तो डिस्क्लोज नहीं की गई है, डिस्क्लोज की जाएगी इंटरव्यू के टाइम पर। अगर आप फ्रेशर हो तो कंपनी का बजट जो है 10 से 12 हजार पर मंथ सैलरी का है। एक्सपीरियंस को प्रेफरेंस दी जा सकती है। आपकी कंप्यूटर नॉलेज, आपके स्किल्स, आपके माइक्रोसॉफ्ट वर्ड अच्छे से आता होना चाहिए। उसके बाद एक कंपनी में हमें एक सुपरवाइजर चाहिए, सिक्योरिटी ऑफिसर भी चाहिए। 2 पोस्ट इस कंपनी में खाली हैं, एक सुपरवाइजर की, एक सिक्योरिटी ऑफिसर की। कम से कम दोनों को 6 महीने का एक्सपीरियंस होना चाहिए। टाइमिंग्स यहां पर शिफ्ट वाइज रहेंगी, सैलरी डिस्क्लोज नहीं की गई है। आपकी ये जॉब शिफ्ट वाइज ही रहने वाली है। उसके बाद हमें एक स्कूल में एक फिजिकल एजुकेशन के लिए टीचर चाहिए। कम से कम आपको 6 महीने का एक्सपीरियंस होना चाहिए। टाइमिंग्स जो है वो आपकी स्कूल वाली ही रहेंगी, जो स्कूल की टाइमिंग्स रहती हैं। और आपकी सैलरी की बात करूं तो यहां पर आपको 12,000 पर मंथ मिल जाएगी। उसके बाद हमें एक कंपनी में एक सुपरवाइजर चाहिए। कम से कम 6 महीने का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। टाइमिंग्स जो हैं वो डिस्कस की जाएंगी इंटरव्यू के टाइम पर। सैलरी जो है आपको 14,000 पर मंथ मिल जाएगी। उसके बाद हमें एक सिविल इंजीनियर चाहिए एक कंपनी में। सिविल इंजीनियर कम से कम आपने बीटेक कर रखी हो सिविल इंजीनियरिंग में और आपको कम से कम 6 महीने का एक्सपीरियंस होना चाहिए। टाइमिंग्स की बात करूं तो डिस्कस किया जाएगा इंटरव्यू के टाइम पर। उसके बाद सैलरी की बात करूं तो वो यहां पर आपको कम से कम 15,000 दे देंगे, प्लस आपको अलग से चार्जेस भी इसमें कंपनी की तरफ से प्रोवाइड किए जाएंगे। वो डिपेंड करता है आपकी इंटरव्यू के टाइम पर। उसके बाद हमें एक कंपनी में एक बिजनेस डेवलपमेंट एग्जीक्यूटिव चाहिए। आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज की बात करूं तो टू डिवेलप करना है एंड प्रमोट करना है। आपने जो भी सेल है और सर्विस से इंजीनियरिंग कंपनीज जो होती हैं उनको आपने अपनी प्रॉपर सेल देनी है। प्रोजेक्ट डेवलपर्स के साथ आपके रिलेशंस होने चाहिए, कॉन्ट्रैक्टर्स के साथ आपने रिलेशंस मेंटेन करके रखने हैं और जितने भी कस्टमर की नीड्स हैं उनको आपने अच्छे से अंडरस्टैंड करना है एंड प्रिपेयर सूटेबल सॉल्यूशंस। जितने भी हैं आपके जो भी क्लाइंट्स के अकाउंट्स हैं उनको आपने अच्छे से मैनेज करके रखना है। टेक्निकल टीम के साथ आपकी वर्किंग रहेगी। अगर मैं बात करूं क्वालिफिकेशन की, क्वालिफिकेशन कम से कम 1 से 3 साल का as a business development manager का आपका एक्सपीरियंस या फिर एग्जीक्यूटिव का आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए।
Working on social media platforms like LinkedIn, जैसे लिंक्डइन है उस पर आपने लीड जनरेट करनी है, उस पर आपने वर्किंग करनी है। BTech is mandatory and MBA is a plus. बात को समझ रहे हैं आप कि बीटेक आपने कर रखी हो, एमबीए कर रखी हो तो ज्यादा प्रेफरेंस आपको दी जा सकती है। और इसमें आपको proven sale track record monthly target के साथ करना है। आपके नेगोशिएशन स्किल्स बहुत स्ट्रांग होने चाहिए, आपके कम्युनिकेशन स्किल्स एक्सीलेंट होने चाहिए, आपके प्रेजेंटेशन स्किल्स बहुत अच्छे होने चाहिए। उसके बाद हमें एक लैब में एक मेडिकल लैब टेक्नीशियन चाहिए। डिप्लोमा इन लैब टेक्नीशियन कर रखा हो आपने। एलिजिबिलिटी की बात करूं तो कम से कम 6 महीने का एक्सपीरियंस होना चाहिए। टाइमिंग्स की बात करूं तो डिस्कस किया जाएगा इंटरव्यू के टाइम पर। और सैलरी यहां पर आपको 25,000 पर मंथ मिल जाएगी। उसके बाद हमें एक कंपनी में एक नेटवर्क इंजीनियर चाहिए। कम से कम आपने ग्रेजुएशन कर रखी हो और आपको कम से कम 6 महीने का एक्सपीरियंस होना चाहिए। टाइमिंग्स की बात करूं तो डिस्क्लोज किया जाएगा इंटरव्यू के टाइम पर। सैलरी यहां पर डिस्क्लोज नहीं की गई है। अगर आप फ्रेशर हो तो आपको कंपनी की तरफ से 10,000 to 15,000 के आसपास मिल जाएगा। अगर आप एक्सपीरियंस हो तो यहां पर सैलरी डिस्क्लोज नहीं की गई है, मौके पर ही आपको बताया जाएगा। सो ये थी आज की कुछ vacancies mahuva गुजरात को लेकर के। मेरे जो भी भाई बहन दोस्त mahuva में रहते हैं उन सबके लिए आज की ऑप्शंस थी। अगर आपको लगता है आपके मतलब की vacancies हैं तो आप कमेंट बॉक्स के जरिए मेरे से इंफॉर्मेशन हासिल कर सकते हैं। अगर आपको लगता है आपके मतलब की vacancies नहीं हैं तो प्लीज इन vacancies को आगे शेयर करना मत भूलिएगा। हो सकता है आपके शेयर से किसी भाई, किसी बहन, किसी दोस्त को रोजगार मिल जाए। हो सकता है आपके शेयर से किसी की जिंदगी बन जाए। और एक आपसे बात मैं शेयर करना जरूर चाहूंगा, जो भी इंफॉर्मेशन आपको जॉब की मैं दे रहा हूं, अगर आपको लगता है किसी भी तरह की कोई कमी है तो मुझे ज़रूर बताइए कमेंट बॉक्स में, ताकि मैं उन चीज़ों में सुधार कर पाऊँ और आपके लिए, आप सबके लिए, अपने भाइयों के लिए, बहनों के लिए कहीं ना कहीं रोजगार देने में एक अपना अहम रोल अदा कर पाऊँ। Thank you so much guys, मुस्कुराते रहो आप। Thank you.